नमस्कार दोस्तों स्वागत हैं अमारे स्टडी सेंटर फोड़ी उपर आज हम पढ़ने वाले हैं सिवी रमन जी पर असान सब्दों मिनिबंद तो आईए शुरू करते हैं सिवी रमन भारत के महान बिज्ञानिक थे वे पहले भारती तथा एस याई वेगती थे जिन्हें बिज्ञान के छेत्र में 1930 में नोबिल प्रसकार से सम्मानित किया गया था यह सम्मान उन्हें अपने एक महत्वपुन अविस्कार रमन परभाब के लिए दिया गया था उनका जन्म 7 नवंबर 1888 को तमिलांडू राज्जी के तिरूचिरा पल्ली में हुआ था उनकी पिता का नाम चंद्र सेखर अयर और माता का नाम पारवती अम्माल था उनका पूरा नाम चंद सेखर वेंकट रमन था सीवी रमन की पिता चंद सेखर अयर गन्यत तथा भवतिक सास्त्र के अध्यापक थे और माता पारवती अम्माल एक गिरहनी थे सीवी रमन बचपन से ही बहुत परतिभा साली और मिधावी चात्र थे रमन की प्रारंबिक सिक्षा विसाखा पत्नम में हुई इसके बाद उच सिक्षा के लिए वे चिन्नाई चले गए वहां उन्होंने प्रेसिडेंसी कॉलेज से वर्ष 1904 में असनातक एवं वर्ष 1907 में भौतिकी में असनातो कुत्तर की डिगरी प्राप्त की असनातक में उन्होंने कालेज में पर्थम अस्थान प्राप्त करते हुए गोल्ड मेडल प्राप्त किया था तथा अशनात कुत्तर पर्थम स्रेनी में अत्नी उच अंकों के साथ उत्रेन हुए थे। अशना कुत्तर की सिख्षा के समय वे परियोग साला में अपने सोध में अधिक व्यस्त रहते थे। उनके सभी सिख्षक उनकी पर्तिभा के बारे में जानते थे। प्रोफेसर जौंस ने उन्हें अपने सोध के परिणामों यानि रिसर्च पेपर्स को फिलोसोफिकल पत्रिका में भेजने का मश्वडा दिया था यह पत्रिका लंदन में प्रकासित होती है उनका यह बहतरिन रिसर्च पेपर सन 1906 में प्रकासित हुआ था इसके बाद रमन का दुसरा सोध पत्र विश्विद्याले पत्री का नेचर में प्रकासित हुआ था वर्ष 1907 में है वे भारतिय वित विभाग दुआड़ा आयोजित परिच्छा में पर्थम अस्थान प्राप्त कर कलकत्ता में सहायक महा लेखा पाल के पद पर नियुक्त हुए उस समय उनकी आयू मात्र 19 वर्ष थी इतनी कम आयू में इतने उच पद पर नियुक्त होने वाले वे पहले भारतिये थे सरकारी नोकडी के दौरान भे उन्होंने विज्ञान का दामन नहीं छोड़ा 28 फरवरी 1928 को चंदर सेखर वेंकट रमन जी ने अपनी खोच रमन परभाव की गोशना की सिवी रमन के इस युगदान की इस मिर्थी में वर्ष 1987 से प्रतेक वर्ष 28 फरवरी को भारत में राष्टिये विज्ञान दिवस के रूप में मनया जाने लगा सिवी रमन जी का नीधन 21 नवंबर 1970 को बेंगलूरों में हुई सिवी रमन विज्ञान के छेत्र में और सधारन योगदान के जरिये राष्ट की सेवा की है उन्हें भारत सरकार दुआड़ा भारत रत्म की उपादी से विभूशित किया गया सिवी रमन भले ही हमारे बीच महजूद नहीं है पर उनकी अमूले सिद्धियां और विज्ञानिक खोज अमर है उनका जीवन चरित्र आने वाले कई नविन विज्ञान चात्रों और विज्ञानिकों के लिए आदर सरूप और प्रेटना दाई बना रहेगा भारत के विज्ञान शिरोमनी करम योगी विज्ञानिक सिवी रमन को हमारा सत्षत नमन आपने देखा सिवी रमन जी पर असान सब्दों मिलन बनत दोस्तों हमारे चैनल पर अगर पहली बार आए है तो किर्प्या हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और शाथ में विल आइकन को भी दबा दे ताकि ऐसे ही वीडियो आपको सबसे पहले मिले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए टेक क्यार बाई बाई थेंक यू